हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Adani Power के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों जो तेज़ी थी शेयर में 105% की, अब वो तेज़ी दोस्तों घटकर रह गई है 99% की। आज के दिन दोस्तों स्टॉक में एक लोअर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला है विथ हैवी वॉल्यूम्स। क्या था दोस्तों लोअर सर्किट का कारण और कब रुक सकती है ये गिरावट और क्या होंगे कल के यानी 8 अप्रैल के टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस, जानेंगे सब कुछ इस छोटे से वीडियो में। तो वीडियो का एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स इंडियन मार्केट्स की बात करें तो ये सबसे बड़ा फैक्टर था दोस्तों आज की गिरावट का। आप देख सकते हैं इंडियन मार्केट्स में आज एक भी सेक्टर इन ग्रीन में क्लोज नहीं होता है। आप देख सकते हैं सारे इंडाइसेस आपको 500, 500, 600, 600 पॉइंट्स की गिरावट करके दिखाएं और ऑलमोस्ट आज आप कह सकते हैं कि निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में 286 अंकों की गिरावट देखने को मिली है। और बीते 3 दिनों की बात करें तो Nifty mid cap index out performer रहता हुआ देखने को मिला है और आज के दिन निफ्टी मिड कैप इंडेक्स आपको टॉप लूजर देखने को मिला है। आप देख सकते हैं निफ्टी सेंसेक्स में 0.93% की गिरावट थी और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में 0.92% की। तो डेफिनेटली ये एक बड़ा कारण है। और दूसरे कारण की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं Nifty energy index, Nifty energy index के अंदर आपको Adani Power का शेयर कामकाज करता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों निफ्टी एनर्जी इंडेक्स में आज 1.5% से ज़्यादा की गिरावट थी। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि दोस्तों आज सारे एनर्जी स्टॉक्स, चाहे वो Adani Power हो, टाटा पावर हो, जेपी पावर, रतन पावर, रिलायंस पावर, सारे पावर शेयरों में आज भारी बिकवाली देखने को मिली इसी कारण की वजह से। प्लस दोस्तों तीसरा कारण था आरएसआई इंडेक्स। शेयर अभी भी दोस्तों 80 रुपए की रेंज के ऊपर ट्रेड कर रहा है आरएसआई इंडेक्स में। तो डेफिनेटली जब तक ये 80 रुपए की रेंज के ऊपर रहेगा तब तक गिरावट शेयर में बन सकती है। और आज के दिन भी दोस्तों ऑलमोस्ट एट्टी टू रुपीज़ थर्टी पैसे पर आरएसआई पर क्लोज हुआ है। That means कि दोस्तों अभी भी गिरावट शेयर में कंटिन्यू रह सकती है और ये गिरावट दोस्तों मुझे लगता है कि 210 रुपये से 220 रुपये तक जाती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि वो एक बहुत तगड़ा सपोर्ट है स्टॉक का और वहाँ से अब डेफिनेटली मुझे लगता है कि स्टॉक में तेज़ी बन सकती है। स्टॉक के अगर आज की वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम भी आज दोस्तों स्टॉक के साथ नहीं दे पाई। स्टॉक में तो आज स्टार्टिंग में, द-, दिन के स्टार्टिंग में मार्केट में डिप था 100 पॉइंट्स का, लेकिन उस डिप को बा-, डिप के बावजूद स्टॉक में आज स्टार्टिंग में अपर सर्किट लगा। ऑलमोस्ट दोस्तों ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक स्टॉक अपर सर्किट पर ट्रेड कर रहा था, लेकिन 12 बजे के आसपास Nifty mid cap index correct होता है और उस करेक्शन में आप कह सकते हैं कि ये शेयर, जी हाँ दोस्तों, Adani Power का शेयर लोअर सर्किट लगा देता है और धीरे धीरे अडानी विलमार, जेपी पावर, भेल, टाटा पावर सभी शेयर्स आपको डे के लो पर आते हुए देखने को मिलते हैं। टाटा पावर इवन आज 298 का ही लगाया था, लेकिन क्लोजिंग 278 पर दिया है। तो डेफिनेटली पावर शेयरों के लिए आज का आज का दिन सबसे खराब दिन रहता हुआ देखने को मिला, जो बीते दिनों तेजी होती हुई देखने को मिली, आज प्रॉफिट बुकिंग को तेजी बदलती हुई देखने को मिली। अगर दिन की रेंज की बात करें तो आप देख सकते हैं आज अपर सर्किट पर शेयर ओपन होता है, लेकिन दोस्तों वो अपर सर्किट टिक नहीं पाता है ड्यू टू मार्केट्स। पहले दोस्तों मार्केट्स को ओवरकम करके Adani Power का शेयर सर्किट्स लगाया। अब डेफिनेटली दोस्तों मुझे लगता है कि 200 रुपये तक का लेवल शेयर में आ सकता है अगर दो सौ बीस रुपये का लेवल के नीचे अगर कल क्लोजिंग आती है। और डेफिनेटली दोस्तों अगर मुझे लगता है कि गिरावट होगी भी तो ये शेयर अब दो सौ रुपये के नीचे तो नहीं जाएगा, क्योंकि दो सौ रुपये अब एक तगड़ा सपोर्ट स्टॉक का बन ही चुका है। और डेफिनेटली इतनी ज़्यादा तेज़ी हुई है, सौ परसेंट की तेज़ी हुई है महीने में, जो छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में हो सकती है। और डेफिनेटली अब दस या पंद्रह परसेंट का छोटा सा और मूवमेंट स्टॉक में लोअर साइड पर हो सकता है। अगर दिन की ब्लॉक डील्स की बात करें तो आज के दिन भी एक सौ पच्चीस ब्लॉक डील शेयर में देखने को मिली है। शेयर अभी दस परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है अपने बावन हफ्तों के हाइस से, या फिर कह सकते हैं कि ऑल टाइम हाइस से। ऑल टाइम हाइस पर ट्रेड कर रहा था। इसकी स्टोरी भी दोस्तों एकदम ttml की तरह लगती हुई देखने को मिल रही है। पहले बीस बीस परसेंट के अपर सर्किट्स लगे, देन दस दस परसेंट के, अब पाँच पाँच परसेंट के लोअर सर्किट शेयर में लग रहे हैं। लेकिन डेफिनेटली दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है, तो आपको घबराना नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। अभी भी मैं कहूँगा कि दोस्तों तीन सौ रुपये का आंकड़ा क्यू फोर या फिर क्यू फोर के रिजल्ट्स के बाद शेयर डेफिनेटली छूता हुआ देखने को मिल सकता है। टेक्निकल रेटिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं टेक्निकली स्टॉक अभी वेरी बुलिश जोन में ट्रेड कर रहा है और अब आई थिंक सो दोस्तों ये वेरी बुलिश से अब थोड़ा बियरिश साइड पर आ सकता है। अगर स्टॉक के रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं आज स्टॉक ने सारे रेजिस्टेंस जो थे उनको पछाड़ दिया था, उसके ऊपर ही स्टॉक खुला था। लेकिन दोस्तों सपोर्ट की अगर बात करें तो 237 का सपोर्ट था, स्टॉक ने उसको ब्रीच किया और अब लोअर सर्किट लगता है। तो डेफिनेटली दोस्तों जब तक ये सपोर्ट्स को एक स्टॉक रिस्पेक्ट नहीं करेगा तब तक इसमें लोअर सर्किट लगेगा लगेगा। और अब दोस्तों स, स, जो सपोर्ट है वो 215 का और 226 का, ये दोनों सपोर्ट्स आने वाले हैं। और डेफिनेटली अगर ये दोनों सपोर्ट्स पर स्टॉक रिस्पेक्ट करेगा तो डेफिनेट तौर पर इसका सर्किट खुल सकता है। वॉल्यूम की बात करें दोस्तों अब तीन दिनों में शेयर में लगातार वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि स्टॉक अब पाँच परसेंट के सर्किट लिमिट पर आ गया है। और जब भी स्टॉक्स पाँच पाँच परसेंट के सर्किट लिमिट में आते हैं तो उनकी वॉल्यूम कम देखने को मिलती है। पहले अमूमन दस करोड़, तेरह करोड़ की वॉल्यूम देखने को मिली हफ्ते भर, लेकिन फिर दोस्तों कल के दिन छः करोड़ और आज के दिन तीन करोड़, तो डेफिनेटली वॉल्यूम में एक छोटी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। और परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस अभी भी दोस्तों लाजवाब है। कंपनी का परफॉर्मेंस पर ऐसा कुछ खास फर्क नहीं पड़ा है। एक हफ्ते में पच्चीस परसेंट, एक महीने में नाइन्टी नाइन परसेंट। जी हाँ दोस्तों, जब कोई शेयर सौ परसेंट की तेज़ी करता है तो दस पंद्रह परसेंट तो स्टॉक गिरता ही गिरता है। और अब मेरी यही सलाह है कि अभी आप थोड़ा वेट करिए, आने वाले एक से दो हफ्ते के अंदर स्टॉक वापस रिवर्स होगा और डेफिनेटली एक नई तेज़ी आपको आने वाले एक से दो महीने के दो हफ्तों के अंदर शेयर में देखने को मिल सकती है। अभी अगर सेलिंग ऑर्डर की बात करें तो आप देख सकते हैं तीन लाख इक्यासी हज़ार ऑर्डर्स सेलिंग साइड पर है। That means कि दोस्तों सेलिंग कल के दिन कंटिन्यू रह सकती है। बट फॉर अ चेंज अगर कल मार्केट्स में सौ डेढ़ सौ पॉइंट्स की तेज़ी निफ्टी में होती है तो डेफिनेट तौर पर ये जो सेलिंग है वो प्रॉफिट बुकिंग में आप कह सकते हैं कन्वर्ट होती हुई देखने को मिलेगी और स्टॉक फिर से आपको पॉजिटिव में ट्रेड करता हुआ देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली अगर कल के दिन मार्केट्स में अच्छी पोजीशन रहती है, मार्केट्स अगर कल पॉजिटिव में ट्रेड करते हैं तो डेफिनेट तौर पर ये लोअर सर्किट कल अपर सर्किट में भी स्टॉक में बदल सकता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न लाजवाब है। एफ आई एस का इस कंपनी में भरोसा है कि ये लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स देगी और एफ आई एस उन्हीं कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं जिनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट, प्रॉफिट लॉस सब अच्छा होता है और डेफिनेटली बैलेंस शीट पर कंपनी आपको बहुत अच्छे कारोबार करते हुए देखने को मिलती है। तो डेट्स वाई कि ये शेयर आपको लॉन्ग टर्म के लिए तो होल्ड करना ही है। अगर आपने स्टॉक लिया है, अगर वो लॉस में भी दिखा रहा है तो डरिएगा नहीं, आपको आने वाले फ्यूचर में, आने वाले एक से दो सालों के अंदर डेफिनेटली बहुत बड़े मल्टीबैगर रिटर्न्स दिखने ही वाले हैं। अब स्टॉक के दोस्तों अपन के उसकी बात करें मार्केट कैपिटल की, तो आप देख सकते हैं आज के दिन पाँच हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल बंद हुई है, गिरी है शेयर की। और आप देख सकते हैं इन चारों पांचों शेयरों में आप देख सकते हैं टाटा पावर इसके नीचे आता है, वो रेड में था, Adani Power रेड में था, पावर ग्रिड रेड में था और अडानी ट्रांसमिशन रेड पे था। तो थ्रू आउट द डे आप कह सकते हैं कि जो जो पावर स्टॉक्स थे उन सभी में गिरावट थी। एनटीपीसी एक्सेप्शनल है, लेकिन वो भी दोस्तों फ्लैट क्लोजिंग दिया है, उसमें भी अत्यधिक तेजी नहीं बनती हुई देखने को मिली है। तो डेफिनेटली ये कुछ कारण थे दोस्तों स्टॉक के गिरावट के और छोटी सी प्रॉफिट बुकिंग है, आपको अभी पैनिक नहीं करना है, अभी आपको वेट करना है दोस्तों एक से दो हफ्ते का। अब देख सकते हैं दोस्तों मैं स्टॉक के लॉन्ग टर्म चार्ट्स पर आया हूँ। एक सौ बीस रुपये से शेयर में तेजी हुई थी, ढाई सौ रुपये का आंकड़ा आज शेयर ने छुआ था एंड अभी ऑलमोस्ट आपको स्टॉक में आज के दिन दस परसेंट की गिरावट देखने मिली है फ्रॉम हाइज। और अब ये गिरावट कब तक रुकेगी? तो दोस्तों ये गिरावट आपको दो सौ रुपये तक पहले रुकने वाली नहीं है और अगर दो सौ रुपये तक लेवल जाता है तो डेफिनेट एक तौर पर रिवर्सल स्टॉक में आ सकता है, क्योंकि पहले स्टॉक का आप चाल देखिए, स्टॉक पहले हाई लगाता था, गिरावट करता था, कंसोलिडेट करता था एंड देन तेजी करता था। ऐसा ही पैटर्न दोस्तों दो हज़ार बाईस में इसने अपनाया और एक तगड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिला। और अब मुझे लगता है कि अब वापस से स्टॉक कंसोलिडेशन के जोन में घुसने वाला है एंड देन दोस्तों अगेन स्टॉक में आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिनों के चार्ट्स पर मैं आ गया हूँ। पिछले पाँच दिनों में शेयर ने तीन सर्किट्स लगा दिए थे, तीन अपर सर्किट्स लगा दिए थे और आज के दिन आप कह सकते हैं कि वो अपर सर्किट लोअर सर्किट में बदलता हुआ देखने को मिला। और ये भी एक बहुत बड़ा मेजर कारण है कि स्टॉक अब ओवरबॉट जोन में आ गया है, आरएसआई इंडेक्स पर अस्सी के ऊपर आ गया स्टॉक। दैट मीन्स कि अभी स्टॉक में एंट्री करने का पोजीशन नहीं है। दैट मीन्स कि दोस्तों जब भी ये स्टॉक आपको आरएसआई में साठ से या फिर पचास की रेंज में मिलेगा तो डेफिनेट तौर पर आप इस स्टॉक में एंट्री कर सकते हैं। एंड स्टॉप लॉस का आप मेजर में ध्यान रखिएगा। कल भी मैंने आपको बताया था कि दोस्तों टू थर्टी के लेवल्स के नीचे अगर स्टॉक फिसलेगा तो डेफिनेटली दोस्तों गिरावट बनेगी। और आज के दिन दोस्तों टू फोर्टी का लेवल तोड़ा, टू फिफ्टी का लेवल तोड़ा, ये दोनों लेवल तोड़े और स्टॉक आपको लोअर सर्किट पर आकर फ्रीज होता हुआ देखने को मिला। बट डेफिनेटली अगर कल के दिन मार्केट की सिचुएशन क्लियर रहती है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट की तेजी निफ्टी में कर होती है, तो डेफिनेटली ये जो लोअर सर्किट है ये एक अपर सर्किट में भी बदल सकता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends watching this video.